हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Quality Education के इस डिजिटल परिवार में। जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, junior accountant और TRA की भर्ती के लिए जितना समय हमारे पास शेष बचा है उसमें हम कैसे बेहतरीन रणनीति बनाएं कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। रोज कितने घंटे पढ़े, क्या क्या स्टडी मटेरियल पढ़े, कैसे टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें और इतने बचे हुए समय में अपना सिलेबस पूरा करके कैसे रिविजन करें और कैसे बेहतर अंक लेकर के आए। तो मित्रों, आप सभी का इस यात्रा में मेरे साथ स्वागत है। आप सभी का स्वागत है आज के इस बेहतरीन सेशन में। इस सेशन में हम एक एक पॉइंट्स पर बहुत डिटेल से डिस्कस करेंगे, कौन कौन से सब्जेक्ट को कितना पढ़ना है, कहां कहां से पढ़ना है। जैसा कि मैंने अपने पिछले सेशंस में, जिस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि junior accountant बहुत आसान है, यदि आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के देखिए कि वो वीडियो आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें बताने वाला है कि junior accountant कैसे आसान है, और उस वीडियो को मैं इस वीडियो के पिन कमेंट में डाल दूंगा। तो मित्रों, आप सभी की आज्ञा से शुरू करते हैं आज का सेशन कि आपको इस तैयारी में क्या रणनीति अपनानी चाहिए, किन किन बातों का बहुत ध्यान रखना है। देखिए, आज का हमारा पहला पॉइंट है कि आपके पास सबसे पहले सिलेबस, हाईलाइटर और पुराने पेपर्स होने चाहिए। मित्रों, ये आपके सबसे खास दोस्त है इस तैयारी के दौरान। यदि आपने ये ठान लिया कि मुझे junior accountant बनना ही है तो आपके पास ये चीज होनी ही चाहिए। अब ये बात मैं कह देता हूं, ये हर एग्जाम के लिए भी उतनी ही महत्वपूर्ण है। यदि आप junior accountant के अलावा कोई और भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आपके सबसे अच्छे दोस्त इनको बना लीजिएगा, सिलेबस, हाईलाइटर और पुराने पेपर्स, ताकि आपके जो रास्ते, जिस रास्ते पर आप जाने वाले हैं उसमें यह मार्गदर्शन का काम करेंगे। सिलेबस आपको ये बताएगा कि क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है। देखो, पढ़ने की दुनिया में हमेशा विद्यार्थी का एक सवाल ये रहता है कि कंफ्यूज बहुत होते हैं, क्या पढ़े। यदि आप डिटेल में पढ़ने लग जाएंगे तो सिलेबस पूरा नहीं होगा कम समय में, वगैरह वगैरह बहुत सारी समस्याएं आती है। तो सिलेबस आप चाहो, मेरी आपको सलाह है कि आप सिलेबस को हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में आपके पास प्रिंट आउट लेकर के, ऐसे नहीं कि सर हमारे मोबाइल में इसकी सॉफ्ट कॉपी पड़ी है, जहां आपकी स्टडी टेबल है, भले ही घर के किसी कमरे में हो, किराए के कमरा लेकर के रह रहे हो, आप लाइब्रेरी में जाकर के पढ़ रहे हो, जॉब के साथ पढ़ रहे हो, कहीं पर भी हो, जहां आप निवास करते हैं वहां पर आपके टेबल पर यह सिलेबस रहना चाहिए। कोशिश यह करें कि दोनों वर्जन में हो, नहीं तो एक वर्जन में भी रखो तो भी जो आपका मीडियम है उस वर्जन में आप रखिए, आपका वो प्रिंटेड आपकी टेबल पर होना चाहिए। हाईलाइटर इसलिए जरूरी है कि जो टॉपिक आपने पढ़ लिए हैं उनको आप हाईलाइट कर लीजिएगा, और ये हाईलाइट किया हुआ टॉपिक आप सिलेबस को जब दोबारा देखेंगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस देगा, एक आत्मविश्वास देगा कि मैंने पांच में से दो टॉपिक कर लिए, अब केवल और केवल तीन टॉपिक ही बचे हैं, मैं आज तीसरा कर लेता हूं तो दो टॉपिक बचेंगे, और इस तरह से आपका जो आपके अंदर का जो आत्मविश्वास है वो जाग जाएगा। तो मित्रों, पहली बात।
हालांकि ये नियम सब भर्ती के लिए लागू हो रहा है, क्योंकि ये वीडियो स्पेशली जूनियर अकाउंटेंट के लिए है, तो आपको पुराने पेपर्स डाउनलोड कर लेने हैं, पुराने पेपर्स का भी प्रिंट आउट लेना है। अब आपकी पुराने पेपर में 10 साल पहले भर्ती आई थी, 2013 की जूनियर अकाउंटेंट की भर्ती थी, उसमें 2015 में पेपर हुआ, फिर 2016 में पेपर हुआ। तो अच्छी बात है कि आपको एक ही भर्ती के दो पेपर मिल जाएंगे। 2015 के भी पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, ये दोनों आपकी टेबल पर होने चाहिए। और 2016 उसी भर्ती का जब पेपर दोबारा हुआ तो आपको इन दोनों भर्ती के दोनों पेपर्स आपके टेबल पर होने चाहिए। इन दोनों भर्ती के दोनों पेपर आप देखोगे अच्छी तरह से तो आपको लग जाएगा कि सवाल का लेवल क्या होता है, किस किस सब्जेक्ट से कौन कौन से टाइप के सवाल बनते हैं। क्योंकि इसमें सब्जेक्ट्स ज्यादा है, 12 सब्जेक्ट्स है, तो 12 सब्जेक्ट्स में कौन कौन से सब्जेक्ट से किस किस टाइप के सवाल बनते हैं, इसके लिए जो आपका बेहतरीन मार्गदर्शन है वो ये पुराना पेपर करेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा कि आपको अगले दिन किस विषय में कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। पेपर वन आपका पेपर वन है, पेपर वन में छह सब्जेक्ट्स है और इसके बाद पेपर टू है, पेपर टू में भी छह सब्जेक्ट्स है और ये सब अलग अलग है, इसलिए आपको कौन कौन से सब्जेक्ट का कौन कौन सा टॉपिक नेक्स्ट डे कर पढ़ना है, इसका शेड्यूल आज ही आप बना लीजिएगा और उसमें से टॉपिक लिखिए कि ये टॉपिक मुझे पढ़ना है और ये पहले वाले दिन ही तय कर लेना है। इससे भी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब तक जो आपने टास्क बनाया है वो पूरा नहीं हो तब तक पढ़ाई छोड़े ही नहीं। मित्रों, मैं फिर से कह रहा हूं, इस बात को बहुत गंभीरता से बहुत ध्यान से सुनना कि जब तक टास्क पूरा नहीं हो, जो शेड्यूल आपने खुद ने बनाया है वो पूरा नहीं हो, तो 10 12 नहीं 14 घंटे भी पढ़ना पड़े तो पढ़ना है। मुझे लगता है और आप सबको पता है कि यह काम बहुत मुश्किल है, लेकिन ध्यान से सुनना, यह काम बहुत मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं है। आप इसे संभव बना सकते हैं। आपके भीतर का जो मोटिवेशन है वो इस टास्क को पूरा करके ही आराम करने का यदि हो तो आप इस टास्क को अधूरा नहीं छोड़ेंगे। और ये छोटा छोटा टास्क यदि आप पूरा करने लग जाएंगे तो आपको आपके भीतर से जो कॉन्फिडेंस मिलेगा उसकी एक अलग ही बात निराली होगी और वो ही कॉन्फिडेंस आपके सिस्टम को आगे और ज्यादा मजबूती प्रदान करेगा। तो करना क्या है, कल क्या पढ़ना है उसको आज तय कर लेना है कि कल इस टॉपिक में ये पढ़ना है, और जब तक उसको पढ़ नहीं ले अगले दिन तब तक पढ़ाई पूरी नहीं करे। ये दो बातें ध्यान में रखनी। अब चूंकि आपके पास 17 जो सितंबर है, एग्जाम डेट आ चुकी है, तो बहुत कम समय बचा है। ऐसे समय में हम रणनीति बनाएं तो हमारे पास मटेरियल क्या हो, क्या पढ़ें क्या छोड़ें, तो बहुत ही सिलेक्टेड मटेरियल आपको पढ़ना है, बहुत ही चूजी बनना है सिलेक्टेड मटेरियल के मामले में। और यहां मैं आपको कहूं कि उस जो मटेरियल आपने चूज किया है उस पर आप पूरा भरोसा करना होगा आपको। आप चाहें तो किताबें पढ़ें, चाहें तो वीडियो कोर्स लें, ये आपके ऊपर डिपेंड है, जिसमें आप सूट कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप पढ़ें, लेकिन जो पढ़ रहे हैं जो देख रहे हैं उस पर पूरा का पूरा भरोसा आपको होना चाहिए। वो भरोसा तब होगा जब आप उन बुक्स का या उस वीडियो कोर्स का या जो भी और आपको रेफरेंस बुक्स है उनको चूज करते समय आप पूरा ध्यान से देखेंगे, तब जाकर के वो भरोसा बिल्डअप होगा। तो स्टडी मटेरियल बहुत सेलेक्ट होना चाहिए, सेलेक्टेड स्टडी मटेरियल चूज करके उस पर पूरा भरोसा होना चाहिए। मैं आपको पर्सनली ये सलाह दूंगा, चूंकि आपके पास समय कम है और आपके 12 सब्जेक्ट्स है, तो 12 सब्जेक्ट्स में आपको ये करना है।
कि एक सब्जेक्ट के लिए केवल एक बुक ही प्रीफर करनी है और उसी में से आपका पूरा हो जाएगा, लेकिन उसी की ही बार बार रिवीजन करना है। फिर दोबारा से नया बाजार में कोई मटेरियल आया, आप भागे भागे बुक शॉप पे गए कि हाँ हमें ये बुक ले लेनी है, फिर दूसरा तीसरे दिन चौथा दिन और आया तो और ले लिया, पढ़ाई तीनों चारों बुक की भी नहीं हुई। एक बुक पहले से सेलेक्ट कर लेनी है एक सब्जेक्ट के लिए और उसी पर आपको पूरा भरोसा करना है और एक सब्जेक्ट के लिए एक बुक या एक वीडियो कोर्स अप्लाई करना है आपको। और यदि आप चाहते हैं कि ये सारा स्टडी मटेरियल आपको रेडीमेड मिल जाए तो Quality Education आपके लिए पेपर वन और पेपर टू दोनों की कंबाइंड और अलग-अलग आपके लिए स्टडी मटेरियल लेकर के आया है। मित्रों, ये वीडियो, ये सेशन पूरी तरह से आपके गाइडेंस के लिए है। यहाँ कोर्स सिर्फ मैं बता रहा हूं, लेना नहीं लेना आपका अपना काम है, लेकिन यदि आप चाहते हैं कि एक बहुत अच्छा सेलेक्टेड स्टडी मटेरियल आपको मिले तो वीडियो कोर्स दोनों रूप में अवेलेबल है। एक बात का मैं आपको भरोसा दिला सकता हूं कि ये जो इसमें जो आपको कंटेंट मिलेगा वो बहुत ही क्वालिटी का कंटेंट मिलेगा। अब इस कोर्स की जानकारी मैं दे देता हूं। पेपर वन की जो प्राइस है वो रुपए एक हजार पांच सौ निन्यानवे है और इसके साथ पेपर वन की टेस्ट सीरीज फ्री है। पेपर टू की प्राइस अलग से एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है, इसके साथ पेपर टू की प्राइस फ्री है और दोनों आप लेते हैं तो दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए हैं और इसके साथ तीन सौ निन्यानवे रुपए की मूल्य वाली पूरी की पूरी कंप्लीट टेस्ट सीरीज फ्री है। ये हमारी ओर से पेपर टू की बहुत बेहतरीन फैकल्टी राजस्थान की आपको पढ़ाने वाली है। narendrasir RSR पढ़ाएंगे, मैं खुद आपको G F and AR पढ़ाता हूं और वहां पर आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, आप जाकर के जरूर देखें। अगली तैयारी जो इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट बात है जिसपे हम डिस्कस करने वाले हैं और आपने थंबनेल में भी देखा कि रोज का कैसे पढ़ें, इसके लिए साइकोलॉजी के रूप से मैंने पिछले एक सप्ताह भर आपके लिए अध्ययन किया कि बच्चों की पढ़ाई कैसे हो और उसके बाद ये मेरा पूरा ओपिनियन है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। जरूरी नहीं ये हर किसी के साथ सेट हो, क्योंकि एक ही बात सब तरह के स्टूडेंट के साथ सेट नहीं होती, कुछ का जॉब होता है, लेकिन जो एक कॉमन स्टूडेंट है उसकी डिमांड को ध्यान में रखते हुए ये मैंने मेरी तरफ से बनाया है। क्या बनाया है, रोज 10 से 12 घंटे का शेड्यूल बनाए। कैसे बनाए, दो पेपर है, दोनों पेपरों को अलग अलग पांच पांच घंटे देने हैं, पांच घंटे ये पढ़ना है, पांच घंटे ये पढ़ना है। आप चाहो तो दोनों के बीच में लंच ब्रेक ले सकते हो, चाहो तो पेपर वन पहले पढ़ सकते हो, चाहो तो पेपर टू पहले पढ़ सकते हो, चाहो तो पेपर वन का कोई सब्जेक्ट पहले पढ़ लिया, पेपर टू का कोई सब्जेक्ट उसके बाद पढ़ सकते हो, लेकिन पढ़ना दोनों को ही है। बारह सब्जेक्ट है, पेपर वन में छह, पेपर टू में भी छह, ये मैंने आपके लिए लिख दिए। रोज प्रत्येक सब्जेक्ट को पढ़ना है। पेपर वन की बात करें तो आपके सिलेबस में हिंदी है, अंग्रेजी है, सामान्य ज्ञान जीके है, विज्ञान है, गणित है और कंप्यूटर साइंस है। अब करना क्या है आपको, ध्यान से सुनना। प्रत्येक सब्जेक्ट को आपने हिंदी उठाया, उसको 45 मिनट आपको पढ़ना है। बुक से पढ़िए आराम से, एक बुक जो आपने चूज की है उसमें से पढ़िए। 45 मिनट हिंदी का पढ़ना। क्या पढ़ना है हिंदी में, ये हम पहले दिन तय कर चुके हैं कि हिंदी में मुझे संधि पढ़नी है, उपसर्ग पढ़ना है, प्रत्यय पढ़ना है, विलोम शब्द पढ़ना है, पारिभाषिक शब्दावली पढ़नी है, जो भी पढ़नी है। पारिभाषिक शब्दावली पढ़नी है तो कहां से कहां तक पढ़नी है, मुझे ए से लेकर के सी तक की सारी की सारी याद करनी है। 45 मिनट पढ़े।
उसके बाद पांच मिनट में जो पढ़ा उसका रिवीजन कर लिया। कुल पढ़ाई आपकी हो गई 50 मिनट की। 45 मिनट पढ़े, 5 मिनट रिवीजन कर लिया, 50 मिनट की पढ़ाई एक सब्जेक्ट की हो गई। और 45 मिनट थोड़ा सा छोटा टाइम है, लेकिन पूरे कंसंट्रेशन के साथ पढ़िए। इसके बाद आपके कंसंट्रेशन का लेवल गिरना शुरू हो जाएगा, तो सब्जेक्ट चेंज कर लीजिएगा। 45 मिनट पढ़े, 5 मिनट रिवीजन किया, 5 मिनट का ब्रेक ले लिया। इस ब्रेक में अपने आप को रिलैक्स करो और अगले चैप्टर सब्जेक्ट के लिए तैयार करो। आप चाहो तो यहाँ हल्का ध्यान कर सकते हो, कोई मोटिवेशनल वीडियो देख सकते हो, हल्का सा घूम के आ सकते हो, चाय पी सकते हो, लेकिन ये एक नॉर्मल स्ट्रेटेजी है। उसके बाद फिर से अंग्रेजी पढ़ा, अंग्रेजी 45 मिनट पढ़ा, 5 मिनट में रिवीजन किया, फिर 5 मिनट का ब्रेक ले लिया। अब आप चाहो तो अंग्रेजी पहले पढ़ सकते हो, हिंदी फिर पढ़, उसके बाद पढ़ सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है, ये आप अपनी सुविधा के अनुसार बना सकते हैं। उसके बाद हमने जीके खोला। जीके का पोर्शन बड़ा है, लेकिन फायदा ये है कि कुछ सब्जेक्ट्स रोज रोज 45-45 मिनट पढ़ोगे तो एक महीने में पूरे हो जाएंगे, फिर उनका रिवीजन आसान हो जाएगा, तो फिर जो समय वहां बचेगा उसको आप जीके में लगा दो। जीके में के संबंध में आपके सिलेबस में केवल राजस्थान जीके ही है, और ये आपने मेरे ख्याल से पहले भी पढ़ चुके हैं, पहले भी, और ज्यादा मुश्किल भी नहीं है। यदि नया शुरू करते हैं तो भी ज्यादा मुश्किल नहीं है। 45 मिनट जीके पढ़ा, फिर 5 मिनट का रिवीजन किया, फिर ब्रेक लिया, फिर इसी क्रम को विज्ञान में दोहराना है, गणित में दोहराना है, कंप्यूटर में दोहराना है। छह सब्जेक्ट है, 45 मिनट पढ़ा, 5 मिनट रिवीजन किया, 50 मिनट का हो गया। 50 मिनट के अनुसार छह सब्जेक्ट का 300 मिनट होता है, और आपका एक दिन के 5 घंटे में ये पूरा का पूरा पेपर तैयार हो गया। आइए सेकंड पेपर पर, फिर लंच कर लिया, घंटा दो घंटा आराम कर लिया, आधा घंटा सो लिए या कोई और काम करना तो करके आगे, बस ठीक है। Second paper same strategy, book keeping उठाई, 45 मिनट पढ़े, 5 मिनट रिवीजन किया और इस 5 मिनट में आपने ब्रेक ले लिया। ये रिवीजन आप चाहो तो अपने अनुसार मनन के अनुसार कर सकते हो, आप चाहो तो शॉर्ट नोट्स का भी कर सकते हो, आप चाहो तो उस बुक के पैराग्राफ को वापस से देख सकते हो। ब्रेक के बाद व्यावसायिक पद्धति, बिजनेस, आपने जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको लिया, बिजनेस मेथड है उनको लिया, उसको पढ़ा, फिर 5 मिनट बीएम का रिवीजन किया, फिर ब्रेक ले लिया, फिर लेखा परीक्षा ऑडिटिंग को पढ़ा 45 मिनट, फिर इसमें 5 मिनट रिवीजन किया, कुल मिलाकर के फिर इकोनॉमिक्स पढ़ा, आरएसआर पढ़ा और जीएफ एंड एआर पढ़ा। ये एज इट इज जैसा आपका पहला पेपर है वैसा का वैसा दूसरा पेपर हो जाएगा। 10 घंटे की पढ़ाई बाकायदा छोटे छोटे टर्म्स में बांट के, बीच में ब्रेक ले लेके पूरे कंसंट्रेशन के साथ यदि आप डेली पढ़ते हो, ये हुआ 10 घंटे का शेड्यूल। अब यदि आपने वीडियो कोर्स ले रखा है तो डेली के 2 घंटे के वीडियो, यानी कि कोई एक वीडियो या कोई 2 वीडियो एक कोर्स के आपको सुनने हैं। अब सुनना उसी मैटर का है जो आपने पढ़ा है, उसी टॉपिक का। जैसे आप जीएफ एंड एआर में चैप्टर 1 पढ़ रहे हैं, 45 मिनट में वो पूरा कर लिया। यदि वो 30 मिनट में पूरा हो गया, पूरा चैप्टर आपने टारगेट बनाया 30 मिनट में पूरा हो गया, तो बचे हुए 15 मिनट में वीडियो देख लो।
वीडियो कोर्स आपकी इसमें बहुत मदद करने वाला। तो दो घंटे का समय वीडियो कोर्स के लिए रख लो, दस से बारह घंटे की स्ट्रेटेजी जो रणनीति है वो बहुत बेहतरीन आपके लिए रहेगी। लेकिन इस 10 से 12 घंटे को आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। मित्रों होता क्या है, हर बार कट ऑफ 200 में से मान लीजिएगा 160 छूट रही है और आपकी तैयारी 140 तक हो रही है, तो इतनी लंबी यात्रा करने के बाद भी जो 20 नंबर का गैप है वो आप पाट नहीं पा रहे हो। उसके लिए आपको आपकी लिमिट्स बढ़ानी पड़ेगी, आपको आपकी क्षमता में वृद्धि करनी पड़ेगी, तब जाकर के जहां आप जाकर के थक जाते हो ना उस स्टेज को पार कर पाओगे और आप जो कट ऑफ लाइन है उसके उस पार हमें दिख जाओगे। देखिए छह सब्जेक्ट है, 45 मिनट पढ़ना है, पांच मिनट रिवीजन करना है, पांच मिनट का ब्रेक लेना है, इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। अब इसको हर सब्जेक्ट में हर पेपर में अप्लाई करना है। 10 घंटे की रिवीजन और 2 घंटे का आपका, 10 घंटे में आपका रिवीजन भी हो जाएगा। 10 घंटे में से 9 घंटे की पढ़ाई है, 1 घंटे का रिवीजन है जो उस दिन आपने पढ़ा। फिर आप वीडियो कोर्स भी देख लीजिएगा। ये आप एक महीना पहले फॉलो कर लोगे ना तो कुछ सब्जेक्ट के कंप्लीट आपकी पढ़ाई हो जाएगी, आरएसआर पूरा हो जाएगा, जीएफ एंड एआर पूरा हो जाएगा। ये छोटे छोटे सब्जेक्ट्स है, कोई ज्यादा इसमें बड़े चीजें हैं नहीं। ये सब सब्जेक्ट जैसे ही आपके पूरा होता है आप अपना टाइम गणित में लगा सकते हो, गणित में अच्छे नंबर लाए जा सकते हैं पूरे के पूरे, जो बचा टाइम है जीके में लगा सकते हो। ये बात आपको पढ़ाई की है। अब बात आती है प्रैक्टिस की, कि जो पढ़ा है उसका प्रैक्टिस कैसे करें। तो उसके लिए आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है। कहीं पर भी जहां आपके लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, जो आपने ले रखी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप कोई भी टेस्ट सीरीज पर्टिकुलर फॉलो करें, हमारी भी टेस्ट सीरीज कोर्स के साथ अवेलेबल है, अलग से भी अवेलेबल है रुपए तीन सौ निन्यानवे की। और टेस्ट सीरीज के मामले में ये संस्थान अपने आप में राजस्थान का नंबर वन संस्थान है, ये विद्यार्थियों द्वारा प्रमाणित चीज भी है। लेकिन आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है। आप चाहो तो टेस्ट सीरीज को ऑनलाइन भी ज्वाइन कर सकते हो, आप मोबाइल में बैठे बैठे दे सकते हो, या आपके पास कहीं ऑफलाइन टेस्ट सीरीज है तो आप ऑफलाइन टेस्ट सीरीज जाकर के जरूर दें। मेरी यदि आप राय पूछेंगे तो मैं प्राथमिकता दूंगा ऑफलाइन टेस्ट सीरीज को, कि जहां भी आपके पास किसी भी संस्थान की किसी भी बुक की प्रैक्टिस सेट की ऑफलाइन टेस्ट सीरीज है तो वो ज्यादा बेटर रहेगी बजाय कि ऑनलाइन के। लेकिन यदि ये नहीं अवेलेबल है तो ऑनलाइन में भी बहुत अच्छा स्टैंडर्ड आजकल मेंटेन किया जाता है। टेस्ट सीरीज के साथ एक दुविधा यह रहती है कि हम दोनों शेड्यूल कैसे फॉलो करें। टेस्ट सीरीज का अलग शेड्यूल होता है, हमारा अलग शेड्यूल होता है, तो दोनों सीरीज में कोई बात नहीं, टेस्ट सीरीज का शेड्यूल आप न फॉलो करके खुद का शेड्यूल फॉलो करें। टेस्ट सीरीज में क्या होगा, दो नंबर ही कम आएंगे और क्या फर्क पड़ेगा, रैंक थोड़ी नीचे आएगी, लेकिन उससे भी अच्छा काम यह करना है, घर आकर के उसका सुधार करना है। जब आपको आंसर की मिल जाए तो कौन कौन से प्रश्न आपने गलत किए हैं वो प्रश्न आपको 100% टेस्ट सीरीज में से देखना है। ये टेस्ट सीरीज में शुरुआत में कम नंबर आएंगे और आना लाजमी भी है, उसे घबराना नहीं है। आपकी जो कंसिस्टेंसी है, जो निरंतरता है, उसको आपको बना के रखना है।
अब देखिए, आप कहोगे कि गुरुजी ये तो 10 घंटे 12 घंटे की पढ़ाई, फिर टेस्ट सीरीज, ये बहुत ज्यादा हो गया। इसको करने के लिए नो डाउट ये ज्यादा है, मुश्किल है, लेकिन असंभव नहीं है। आप इसे कर सकते हैं, यू कैन डू इट. आप इसे 100% कर सकते हैं। कैसे कर सकेंगे आप इसे? इसके लिए आपको अपनी लिमिट्स बढ़ानी होगी, आपको अपनी जो क्षमता है उसको और अधिक बढ़ाना पड़ेगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो अनावश्यक कार्य है, जो अनवांटेड काम है, उसको आपको बंद करना पड़ेगा। जैसे मोबाइल का ओवर यूज है ना, जैसे किसी के ख्यालों में खोना, ये सब जो अनवांटेड कार्य है। घर का कोई कार्य है जो आप कर रहे हैं तो घर के किसी और सदस्य को वो कार्य करने के लिए कुछ समय के लिए आप कह सकते हैं, तो आपका समय बचेगा, जो समय आप अपनी पढ़ाई में इन्वेस्ट कर सकोगे। इसके लिए आपको बेहतर स्वास्थ्य और पर्याप्त नींद की भी आवश्यकता है। रात को समय पे सो जाइए, मोबाइल को दूर रखिए, ये गंदी आदत है, ये लगातार आपको सोने नहीं देते और जिस रात नींद नहीं आती अगला दिन आपका पूरी तरह से बिगड़ जाता है। तो मित्रों, ये सब चीजें थी जो आपके लिए तैयारी में बहुत मदद करने वाली है आपकी। उम्मीद करता हूं कि आपने इस सेशन को बहुत एंजॉय किया। जूनियर अकाउंटेंट के इस कोर्स में आप हमारे साथ लगातार जुड़े रह सकते हैं। आप पुराना पेपर यदि देखना चाहते हैं तो हम अपने टेलीग्राम चैनल quality education RS पर पुराना पेपर डाल देंगे, आप जा करके इसको विजिट कीजिएगा। Quality Education RS नाम से टेस्ट टेलीग्राम चैनल है। आप मेरे साथ YouTube के इस प्लेटफॉर्म पर लगातार जुड़ सकते हैं। आप यदि नए आए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस सेशन को लाइक जरूर करें, अपने मित्रों के साथ शेयर करें ताकि ये स्ट्रेटेजी अधिकतम लोगों तक पहुंच सके। तो मित्रों, आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं अगले किसी यूजफुल सेशन के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। आप सबकी परीक्षाओं की मंगल कामनाओं के साथ। Thank you.